हेलो फ्रेंड, मैं Anand Raj आप सबके बीच। देखिए, आपको हम पेपर टू जो कंटेम्प्रेरी इंडिया एंड एजुकेशन है, समकालीन भारत एवं शिक्षा, उसमें आपको यूनिट थ्री में जो पाँच यूनिट पढ़ना है उसमें यूनिट थ्री में प्रकृतिवाद और प्रयोजनवाद बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्योंकि देखिए उसमें चार वाद पढ़ना है, प्रकृतिवाद, प्रयोजनवाद, मानववाद और आदर्शवाद। तो 2020 के एग्जाम Bihar university में पूछ चुका है कौन आदर्शवाद। देखिए कोई भी यूनिवर्सिटी से होंगे 2020 में जो पूछ दिया होगा वो नहीं पूछेगा, इक्कीस में आपको कोई अलग पूछेगा। तो आप प्लेलिस्ट में जाइएगा हमारे, तो वहाँ पे आपको कंटेम्प्रेरी इंडियन खोलिएगा, उसमें कहा तो उसमें आपको मानववाद और आदर्शवाद मिल जाएगा। तो प्रकृतिवाद नहीं था तो आज वीडियो बना देते हैं, और जो प्रयोजनवाद है उसका कल वीडियो अपलोड हो जाएगा, समझ गए। मतलब आपका सब वीडियो एनती है, आपका पूरा जितना भी इंपॉर्टेंट गेस्ट क्वेश्चन है सबका वीडियो अपलोड हो जाएगा। आइए देखते हैं क्या लिखा है। देखिए प्रस्तावना यानी इंट्रोडक्शन में क्या लिखना है। देखिए कोई भी चीज़ लिखी तो उसका आप लिखना होगा कि उसका क्या प्रस्तावना इंट्रोडक्शन है। देखिए लिखा हुआ है कि प्रकृति प्रकृतिवाद एक अत्यंत प्राचीन दर्शन है। इस दर्शन के अनुसार प्रत्येक वस्तु प्रकृति से जन्म लेती है। देखिए प्रकृतिवाद का मतलब एकदम सिंपल समझिए, इसका जन्म क्या प्रकृति से हुआ है, मतलब इसमें प्रकृति का बात ही किया जाएगा ना तो नेचर का, मतलब इसमें क्या किया जाएगा नेचर का। जैसे आदर्शवाद में आध्यात्मिक चीज़ का अध्ययन किया जाता है, भगवान धर्म ये सब चीज़ को ध्यान में रखा जाता है, इसमें सिर्फ प्रकृति के बारे में ही अध्ययन किया जाएगा, समझ गए। तो प्रकृतिवाद एक अत्यंत प्राचीन दर्शन है। इस दर्शन के अनुसार प्रत्येक वस्तु प्रकृति से जन्म लेती है और फिर उसी में विलीन हो जाती है। मतलब प्रकृति से जन्म लेती है और उसी में क्या हो जाती है, विलीन, मतलब मर, मतलब खत्म हो जाती है, नष्ट के उसी में विलीन हो जाती है, समझ गए। प्रकृतिवादी इंद्रिय अनुभूत, इंद्रिय अनुभूत ज्ञान को ही सच्चा ज्ञान मानते हैं। इंद्रिय अनुभूत का मतलब होता है हमारे पास पांच सेंस ऑर्गन होते हैं। कौन कौन होते हैं? कान, नाक, जीभ, त्वचा, आँख, ये पांच हमारे सेंस ऑर्गन होते हैं। इसी से जो ज्ञान प्राप्त होता है उसी को प्रकृतिवादी क्या मानते हैं, सच्चा ज्ञान मानते हैं। प्रकृतिवादी विचारधारा का जन्म आदर्शवादी विचारधारा के प्रतिक्रिया स्वरूप हुआ है। मतलब मतलब उसमें जब विभिन्न जब दोष खोजा गया, मतलब विभिन्न दोष था उसके मतलब प्रतिक्रिया प्रतिक्रिया स्वरूप किसका मतलब हुआ, तो आदर्शवादी विचारधारा के प्रतिक्रिया स्वरूप इसका जन्म हुआ, तो प्रकृतिवादी विचारधारा का जन्म हुआ, समझ गए। यानी आदर्शवाद क्या है, प्रकृतिवाद विचारधारा के विपरीत है, उसमें ईश्वर का बात किया जाता है, इसमें प्रकृति का बात किया जाता है, समझ गए। आइए आप देखते हैं, लिखा हुआ है आत्मा, परमात्मा एवं परलोक सबको कोरी कल्पना की उपज बताकर प्रकृतिवाद ने मनुष्य को भौतिक संसार की सार्थकता से परिचित कराया और रूढ़िवादिता कौमा अंधविश्वास की दुनिया का अंत कर मनुष्य को स्वच्छ, निर्मल और मन को मुग्ध करने वाली प्रकृति की गोद में लाकर बिठा दिया। देखिए प्रकृतिवादी क्या है कि आत्मा परमात्मा को सबको नहीं मानता, बोलता है उसे कोरी कल्पना है, समझ गए। तो मनुष्य को भौतिक संसार जो हम देखते हैं, समझ गए, तो भौतिक संसार की जो सार्थकता सार्थकता है से परिचित कराया और रूढ़िवादिता जो पहले से चल, रूढ़िवादिता का मतलब होता है कि जो पहले से जो विधि व्यवस्था जो चल रहा है, रूढ़िवादिता मतलब होता है स्टीरियोटाइपिंग, जो मान लीजिए जैसे सोच, पुराना जो सोच है उसको, अंधविश्वास को, ये सब अंत कर मनुष्य को क्या किया, स्वच्छ निर्मल एवं मन को मुग्ध करने वाली प्रकृति की गोद में लाकर बिठा दिया। फिर लिखा हुआ है प्रकृतिवादी विचारधारा के समर्थक रूसो, याद रखिएगा ये सब पूछता है, प्रकृतिवादी विचारधारा के समर्थक रूसो, काम्टे, लेमार्क, बटलर आदि थे। मतलब ये सब दार्शनिक है, ये सब क्या है, प्रकृतिवादी विचारधारा के क्या है, समर्थक है। जैसे अरस्तु हो गया, प्लूटो हो गया, ये सब क्या है आपका आदर्शवाद का सपोर्टर है। आइए अब देखते हैं प्रकृतिवाद का अर्थ एवं परिभाषा। प्रकृतिवाद अंग्रेजी भाषा के नेचुरलिज्म शब्द का हिंदी रूपांतरण है। हिंदी में प्रकृतिवाद शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, प्रकृति प्लस वाद, जहाँ प्रकृति का अर्थ होता है वह कृति जो प्राकृतिक रूप से विकसित हुआ, मतलब जिसे मानव का कोई बनाने में कोई योगदान नहीं हो, मतलब वह कृति मतलब वह चीज़ बनाने में जो प्राकृतिक रूप से क्या हुआ, विकसित हुआ। और तथा वाद का अर्थ क्या होता है, विचारधारा, समझ गए। विभिन्न दार्शनिक ने अपने तर्क एवं चिंतन के आधार पर प्रकृतिवाद का निम्नलिखित परिभाषा दिए हैं। पहला है थॉमस एम लैग के अनुसार लिखे हुए हैं, प्रकृतिवाद यह विश्वास कराता है कि अंतिम वास्तविकता भौतिक है, आध्यात्मिक नहीं। मतलब थॉमस एम लैंग के अनुसार बताया गया प्रकृतिवाद क्या है, एक विश्वास है जो क्या है, अंतिम वास्तविकता क्या है, भौतिक है, भौतिक है, आध्यात्मिक नहीं। मतलब बताता है कि, कि प्रकृतिवाद क्या बताता है कि आपका जो अंतिम वास्तविकता है क्या है, वो भौतिक है, मतलब आप जो देख रहे हैं वही चीज़ है, आध्यात्मिक नहीं है। दूसरा है हॉकिंस के अनुसार, इसमें आप दो तीन परिभाषा लिख सकते हैं, चार दिए हुए हैं, आपको जो दो अच्छा लगे वो लिख सकते हैं, समझ गए एग्जाम में। हॉकिंस के अनुसार क्या डिफिनीशन दिया गया है, प्रकृतिवाद, प्रकृतिवाद तत्वमीमांसा का वह रूप है जो प्रकृति को पूर्ण वास्तविकता मानता है। इसमें प्रकृति का ही आपको हर समय बात किया जाएगा, समझ गए, क्या मानता है, पूर्ण वास्तविकता मानता है। आइए अब देखते हैं रक्स के अनुसार प्रकृतिवाद एक दर्शन है जो उन लोगों द्वारा अपनाया जाता है जो दर्शन की वैज्ञानिक व्याख्या करते हैं। मतलब जो वैज्ञानिक व्याख्या करते हैं वही लोग किसको मानते हैं, प्रकृतिवाद को मानते हैं। अब देखते हैं प्रकृतिवाद के मूल सिद्धांत के क्या क्या इसमें सिद्धांत है। प्रकृतिवाद प्रकृतिवाद के मूल सिद्धांत निम्नलिखित है। पहला है, यह भौतिक संसार को ही सत्य मानते हैं, समझ गए, जैसे आदर्शवाद आध्यात्मिक संसार को सत्य मानते थे, ठीक है, तो वैसे ही क्या है कि जो प्रकृतिवाद है वो किसको मानते हैं, भौतिक संसार को ही सत्य मानते हैं। दूसरा है प्रकृतिवाद का सिद्धांत यह है कि ब्रह्मांड की रचना, ब्रह्मांड की रचना एक प्राकृतिक क्रिया द्वारा, जो ब्रह्मांड है उसकी रचना क्या है, एक प्राकृतिक क्रिया के द्वारा हुआ है। तीसरा है कि प्रकृतिवाद में धर्म एवं ईश्वर का कोई स्थान नहीं, मतलब जो प्रकृतिवाद है उसमें क्या है, धर्म एवं ईश्वर के कोई स्थान नहीं है।
फिर अगला है कि प्रकृ-, प्रकृति की अंतिम सत्ता या वास्तविकता है, मतलब प्रकृति ही अंत, सॉरी, प्रकृति ही अंतिम सत्ता या वास्तविकता है, किसके अनुसार? प्रकृतिवाद के मूल सिद्धांत में चीज कहा गया है। फिर आपका पांचवा है कि मनुष्य संसार की सर्वोत्कृष्ट एवं सर्वश्रेष्ठ रचना है, जो प्रकृतिवादियों के अनुसार बताया गया है। मतलब मनुष्य क्या है? संसार की सर्वोत्कृष्ट एवं सर्वश्रेष्ठ रचना है। हो गया। आइए अब देखते हैं प्रकृतिवादी के अनुसार शिक्षा। लिखा हुआ है प्रकृतिवादी के अनुसार शिक्षा निम्नलिखित प्रकार की होनी चाहिए। पहला है प्रकृतिवादी के अनुसार शिक्षा बाल केंद्रित होना चाहिए। दूसरा है शिक्षा ऐसा होना चाहिए जो प्रकृति का अनुसरण करता हो, मतलब ऐसा शिक्षा जो प्रकृति के अनुसार चलता हो। तीसरा है प्रकृतिवादी पुस्तकीय शिक्षा का विरोध करते हैं, वे करके सीखने वाले शिक्षा पर जोर देते हैं। मतलब प्रकृतिवादी जो है वो पुस्तकीय शिक्षा पर विरोध करते हैं, वे करके सीखने मतलब आपको अगर कोई चीज़ सीखिए, समझ गए, मतलब कोई एक्टिविटी बेस्ड कोई चीज़ करके सीखिए, उस पर जोर देते हैं। फिर आपका चौथा है कि प्रकृतिवादी के अनुसार शिक्षा इंद्रिय प्रशिक्षण से प्राप्त होनी चाहिए, मतलब आपको जो सेंस ऑर्गन है उससे मिलना चाहिए। फिर अगला है आपका पांचवा है प्रकृतिवादी प्रकृतिवादी के अनुसार बालक को शिक्षा स्वतंत्र होकर ग्रहण करना चाहिए, मतलब उसमें किसी के बंधन में बंध कर शिक्षा नहीं ग्रहण करना चाहिए। फिर आपका छठा है प्रकृतिवादी स्वशिक्षा पर जोर। स्वशिक्षा करने का मतलब होता है कोई एजुकेशन, जहाँ लड़का और लड़की साथ में बैठ कर पढ़े। समझ, जैसे आप देखते होंगे कि बहुत स्कूल में देखते हैं खाली लड़की का स्कूल रहता है, बहुत देखते होंगे कि लड़का लड़की, तो जो प्रकृतिवादी थे वो दोनों, मतलब जहाँ कोई एजुकेशन हो, मतलब दोनों साथ में बैठ के पढ़े ना, तो वैसे मतलब क्या हो जाता है विभेदीकरण, मतलब सब उत्पन्न हो जाता है, इसीलिए बोले थे कौन, प्रकृतिवादी। अब देखते हैं प्रकृतिवादी के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य क्या क्या होना चाहिए, मतलब आप शिक्षा ग्रहण करें उसका क्या क्या उद्देश्य होना चाहिए। लिखा है प्रकृतिवादी के अनुसार शिक्षा निम्न उद्देश्य होना चाहिए। पहला है शिक्षा का उद्देश्य ऐसा होना चाहिए जो छात्र को जीवन संघर्ष के लिए प्रस्तुत करना चाहिए, मतलब प्रस्तुत करे, मतलब जीवन संघर्ष के लिए बनाए, समझे, जीवन संघर्ष को प्रस्तुत करे, यहाँ पर करे करना नहीं लिखिए, करे लिखिएगा, प्रस्तुत करे। देखिए जीवन संघर्ष करने का मतलब होता है कि आपको कोई जीवन में परेशानी आए उसके लिए आप संघर्ष करें, समझ गए। देखिए वो बहुत अच्छा चीज़ यहाँ कोटेशन लिखा हुआ है, देखिएगा। प्रसिद्ध प्राणी शास्त्री डार्विन का कथन है कि संसार में प्रत्येक प्राणी को अपना अस्तित्व बनाए रखने के लिए संघर्ष करना पड़ता है। मान लीजिए आप जीवित है तो संघर्ष करें, नहीं जीवित नहीं खान, मान लीजिए आप दिन भर सुतल रहिएगा और खाना के लिए आप कमाइएगा नहीं तो आप अपना अस्तित्व बचा सकते हैं, नहीं खाइएगा तो मर जाइए। कोई भी छोटा से लेकर बड़ा जो जीव है सब अपना जीवन को बनाए रखने के लिए, अस्तित्व बनाए रखने के लिए क्या करता है, जीवन संघर्ष करता है। तो वही करा कि शिक्षा के उद्देश्य ऐसा ना चाहिए जो बालक में जीवन संघर्ष करने को जीवन संघर्ष करे। हो गया।
आइए अब दूसरा देखते हैं, शिक्षा का उद्देश्य ऐसा होना चाहिए जो व्यक्तित्व को स्वतंत्र विकास करे। मतलब शिक्षा का उद्देश्य ऐसा होना चाहिए प्रकृतिवादी के जो व्यक्तित्व मतलब पर्सनालिटी का क्या करे कि स्वतंत्र रूप से विकास करे। तीसरा है शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो वातावरण के साथ अनुकूलन करने में योग्य हो। मतलब वातावरण अनुकूलन करने का मतलब मान लीजिए आपको कोई भी वातावरण रख लिया जाए वहाँ पर आप मतलब समायोजन कर सकते हैं। मान लीजिए कोई आदमी को देखते होंगे, मतलब मान लीजिए एकाएक धनिक है और एकाएक गरीब हो गया तो वो समायोजन नहीं कर पाता। इसलिए कहा जाता है कि जब आप फूल पर चल रहे हैं तो कांटे पर भी चल मतलब चलना चाहिए, कब मतलब समय कब खराब हो जाए। तो वही करा है कि शिक्षा ऐसा होना चाहिए जो वातावरण के साथ अनुकूलन करने में योग बनवाए, समझे, ये सब चीज़ें। फिर अगले का आपका चौथा है, शिक्षा का उद्देश्य ये भी होना चाहिए कि जिससे सभ्यता का विकास हो। मतलब ऐसा मतलब शिक्षा ग्रहण करिए, मान लीजिए इंडिया में है, आप इंडिया का सभ्यता भूल गए और पश्चिमी सभ्यता को अपना रहे हैं, समझे? मतलब शिक्षा ऐसा होना चाहिए जो अपनी सभ्यता का क्या करे, विकास करे। फिर अगला है, शिक्षा का उद्देश्य ये भी होना चाहिए कि छात्र को अवकाश के समय का सदुपयोग कराए। मान लीजिए आपको छुट्टी मिलता है तो उसमें आप उसका सदुप-, सदुपयोग करें। देखते हैं जब लंच होता है तो उसमें क्या बच्चा सब खेलता है, तो खेलता है तो उसका क्या मेंटली विकास होता है, समझ गए। मतलब ऐसा चीज़ कीजिए जिसका आपका समय का सदुपयोग हो, दुरुपयोग न हो। आइए देखते हैं प्रकृतिवादी के अनुसार पाठ्यक्रम मतलब करिकुलम कैसा होना चाहिए। प्रकृतिवादी के अनुसार निम्न प्रकार के पाठ्यक्रम होने चाहिए। पहला है प्रकृतिवादी पाठ्यक्रम विस्तृत एवं जीवन से संबंधित, मतलब उसको <clears throat> दैनिक जीवन, मतलब मान लीजिए आप कोई बच्चा को कुछ पढ़ा रहे हैं, मान लीजिए सिंपल आप <clears throat> शंकु पढ़ा रहे हैं, शंकु यानी मैथ में कोन जिसको बोलते हैं इंग्लिश में, तो उसको आइसक्रीम से रिलेटेड होकर पढ़ाइए। मतलब पाठ्यक्रम ऐसा ना जैसे जीवन संबंधित है, जैसे आप ट्रायंगल पढ़ा रहे हैं तो उसको समोसा से रिलेटेड होकर पढ़ाइए, मतलब जीवन संबंधित होना चाहिए, समझ गए। दूसरा है बाल केंद्रित पाठ्यक्रम, मतलब बालक के अनुरूप होना चाहिए, समझ गए। ये पहले था शिक्षक केंद्रित शिक्षा था, गुरुकुल में जो शिक्षा दिया जाता था क्या था, शिक्षक केंद्रित शिक्षा था, समझ गए। तो शिक्षा कैसा होना चाहिए, बाल केंद्रित शिक्षा होना चाहिए, पाठ्यक्रम में होना चाहिए। तीसरा है पाठ्यक्रम मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित है। मनोवैज्ञानिक सिद्धांत करने का मतलब होता है कि बालक, मान लीजिए आप क्लास में देखते होंगे बहुत बालक कमजोर होता होगा, बहुत ज़्यादा, बहुत बालक मध्यम होता है, बहुत ज़्यादा तेज होगा, तो मनोवैज्ञानिक पाठ्यक्रम होगा तो उसके अनुसार सबको एवरेज में लेकर चलना है, समझ गए। मतलब व्यक्तिगत विभिन्नता के आधार पर मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर होता है, व्यक्तिगत विभिन्नता के आधार पर शिक्षा दी जाती है, समझ गए। फिर अगला है चौथा, पाठ्यक्रम में धार्मिक शिक्षा का कोई स्थान नहीं है, मतलब उसमें धार्मिक शिक्षा कोई नहीं होना, धर्म के बारे में नहीं होना चाहिए पाठ्यक्रम में। फिर आपका है चौथा पांचवा, पाठ्यक्रम ऐसा होना चाहिए जो बालक को जीवन जीवनोपयोगी क्रियाओं एवं कौशलों में दक्ष बनाए, मतलब जीवन में उसका उपयोग है, ऐसा शिक्षा होना चाहिए, समझ गए, और कौशल भी प्राप्त होना चाहिए। अब देखते हैं प्रकृतिवादी के अनुसार शिक्षण विधि। प्रकृतिवादी के अनुसार निम्न प्रकार के शिक्षण विधि होना चाहिए। पहला है करके सीखना, मतलब कोई चीज़ काम करके आप सीखिए, समझ गए। दूसरा है अनुभव द्वारा सीखना, तीसरा है खेल द्वारा सीखना, चौथा है डाल्टन विधि, फिर पांचवा है निरीक्षण विधि, ऑब्जर्वेशन मेथड, मतलब कोई चीज़ को ऑब्जर्व करके आप सीखिए।
फिर आपका है छठा है प्रत्यक्ष विधि, डायरेक्ट से, डायरेक्ट मेथड से। फिर आपका है क्रिया विधि, एक्टिविटी मेथड। और देखिए नकारात्मक विधि क्या होता है, इसके प्रतिपादक रूसो है। देखिए नकारात्मक विधि करने का मतलब होता है, जैसे हम पूछ दिए कि बिहार की राजधानी कहाँ है, तो अब मान लीजिए सही तो आंसर पटना है, तो उसमें और कोई बच्चा बता दिया मान लीजिए दिल्ली बता दिया, तो उसमें असत्य और सत्य के बीच में क्यों गलती है, इसके इसी को बोला जाता है नकारात्मक विधि, कि उसको मतलब गलती से सही के क्षेत्र में ले जाना, समझे, उसी को नकारात्मक विधि बोलते हैं, समझ गया, मतलब निगेटिव मेथड उसको बोलते हैं, समझ गए। आइए देखते हैं प्रकृतिवादी के अनुसार शिक्षक कैसा होना चाहिए। प्रकृतिवादी दर्शन में शिक्षा, शिक्षा में अध्यापक या शिक्षक को गौण स्थान दिया गया, मतलब बालक को केंद्रीय स्थान मिला है और प्राथमिक जो मतलब और प्राइमरी मतलब प्राथमिक मतलब मेन मेन बोल सकते हैं, और शिक्षक क्या है गौण सेकेंडरी स्थान रखा गया है। प्रकृतिवादी के अनुसार निम्न प्रकार का शिक्षक शिक्षक होने चाहिए। अध्यापक एक मार्गदर्शक के रूप में होना चाहिए, टीचर एज ए गाइड। दूसरा है अध्यापक एक पर्यवेक्षक के रूप में होना चाहिए, टीचर एज ए ऑब्जर्वर। तीसरा है अध्यापक एक रक्षक के रूप में होना चाहिए, टीचर एज ए प्रोटेक्टर। चौथा क्या है अध्यापक एक व्यवस्थापक के रूप में होना चाहिए, टीचर एज ए ऑर्गेनाइजर। ऑर्गेनाइजर हो गया। तो आपके चार हो गया कि शिक्षक कैसा होना चाहिए प्रकृतिवादी के अनुसार। आइए अब देखते हैं प्रकृतिवादी के अनुसार स्कूल कैसा होना चाहिए। प्रकृतिवादी के अनुसार प्रकृति का प्रांगण ही सर्वश्रेष्ठ स्कूल है। मतलब प्रकृतिवादी के अनुसार कहना है कि जो प्रकृति का प्रांगण जो होता है, मतलब जो पेड़ पौधा के बीच में जो होता है वही क्या है, सर्वश्रेष्ठ स्कूल है। रूसो सॉरी हाँ लिखा है सर्वश्रेष्ठ स्कूल है। रूसो स्कूल के बंधन से बालक को मुक्त रखना चाहते हैं। मतलब रूसो क्या चाहते हैं कि स्कूल में बच्चा के बंधन में नहीं, मान लीजिए छः नौ बजे गया चार बजे आया, वैसा नहीं, जब मन तब आए, ये होना चाहिए। प्रकृतिवादी के अनुसार विद्यालय या स्कूल ऐसा होना चाहिए जहाँ प्रकृति के नियमों का पालन किया जाता हो। अब देखते हैं प्रकृतिवादी के अनुसार बालक। प्रकृतिवादी के अनुसार बालक को केंद्रीय स्थान दिया गया है। प्रकृतिवादी के अनुसार बालक जन्म से शुद्ध होता है, उसमें अच्छाइयाँ होती है, अतः शिक्षा शिक्षा का कार्य बालक को इस प्रकार का वातावरण प्रदान करे को अपने अच्छाइयों का विकास कर सके, समझे। बताया प्रकृतिवादी के अनुसार अनुशासन। प्रकृतिवादी स्व अनुशासन पर जोर देते हैं। प्रकृतिवादी शारीरिक दंड को किसी भी प्रकार से उपयुक्त नहीं मानते, मतलब किसी को मारना नहीं है, वो अपने आप अनुशासन सीखेगा। प्रकृतिवादी प्राकृतिक परिणाम से अनुशासन उत्पन्न करना चाहते हैं, जो गलती करेगा उसे प्राकृतिक अपना प्रकृति क्या कहेगा, स्वयं दंड देगा, समझ गए, ये उनका अनुशासन ये था। अब देखते हैं मूल्यांकन। देखिए मूल्यांकन दो होता है, मूल्यांकन कीजिएगा तो उसका गुण देखिएगा और क्या देखिएगा, दोष देखिएगा, क्या क्या गुण है क्या तो गुण पहले देखते हैं, मेरिट देखते हैं। लिखा हुआ है बालक की स्वतंत्रता का सर्वप्रथम उद्घोष प्रकृतिवादियों ने दिया था, मतलब बालक को स्वतंत्र रूप से सीखने का कौन दिया था, तो प्रकृतिवादी दिया था, एक गुण है प्रकृतिवादी का। दूसरा है बाल केंद्रित शिक्षा का उद्गम प्रकृतिवाद को माना जाता है, मतलब बाल केंद्रित शिक्षा है वो कौन, प्रकृतिवाद को माना जाता है। तीसरा है प्रकृतिवाद के कारण ही वर्तमान समय के पाठ्यक्रम निर्माण में स्वतंत्रता, स्वक्रिया, विकास एवं रुचि के सिद्धांत पर बल दिया गया है। मतलब देखिएगा अभी के पाठ्यक्रम में बच्चा के रुचि के अनुसार शिक्षा दिया जाता है, उसको स्वतंत्र रूप से सीखने के लिए अवसर प्रदान किया जाता है। कहा जाता है कि आप एक्टिविटी बेस अपने से क्रिया करके सीखिए, तो ये किसका देन है? तो प्रकृतिवाद का देन है। फिर अगले का चौथा है, प्रकृतिवाद के कारण ही शिक्षा में मनोवैज्ञानिक प्रवृत्ति का सूत्रपात हुआ। मतलब पाठ्यक्रम में क्या किया गया कि <clears throat> मनोवैज्ञानिक प्रवृत्ति का सूत्रपात किया गया। फिर पांचवा है आपका शाब्दिक शिक्षा अथवा पुस्तकीय शिक्षा का विरोध प्रकृतिवादियों करते हैं। आपका क्या है, एक बहुत बड़ा गुण है किसका, प्रकृतिवादियों का। आप देखते हैं दोष, इसका क्या क्या दोष है। प्रकृतिवादी स्वतंत्रता पर आवश्यकता से अधिक बोलते हैं। देखिए प्रकृतिवादी है ना, बच्चा को स्वतंत्र से ज़्यादा छोड़ दीजिएगा तो बच्चा खराब भी हो जाता है, समझे। बच्चा को नहीं मानना है तो बच्चा खराब ही हो जाएगा। दूसरा है प्रकृतिवादी पुस्तकों के विरोधी है, जबकि पुस्तक अनुभव ज्ञान संस्कृति का भंडार रहता है, इनकी उपेक्षा अनुचित नहीं, मतलब उसका उपेक्षा आप नहीं कर सकते हैं क्योंकि उसमें सब चीज़ रहता है पुस्तक में ही। तीसरा है प्रकृतिवादी बालक को समाज के बंधनों से दूर रखना चाहते हैं, जबकि बालक एक सामाजिक प्राणी, मतलब रूसो अरस्तु बोले हैं ना कि मनुष्य क्या है, एक सामाजिक प्राणी, तो उसको बंधन से समाज से दूर रखिएगा तो बच्चा क्या होगा, क्योंकि समाज में ही बालक का विकास होता है, समझ गए। तो ये भी गलत है, दोष है। चौथा है प्रकृतिवादी भविष्य की तुलना में वर्तमान पर आवश्यकता से अधिक बल, मतलब भविष्य से ज़्यादा तुलना वर्तमान में ही दे दी है, समझे, तो ये भी गलत बात है। तो आपका प्रकृतिवाद खत्म हो गया और अब एक बार प्रयोजनवाद हो जाएगा। उसके बाद आपका कंटेम्प्रेरी इंडिया का जितना आपका कंटेम्प्रेरी इंडिया एंड एजुकेशन का जितना भी क्वेश्चन है उसको सब करवा देंगे, और दो तीन क्वेश्चन बचा हुआ है आपका यूनिट कोर्स वन का, वो भी आपका हो जाएगा, समझे। मतलब आपका सब कोर्स करवा देंगे धीरे धीरे, ठीक है। तो thank you.